पुलवामा में हुए हमले के बाद आज सभी देशवासियों की आंखें नम हैं। सभी के दिल में एक सवाल है कि आखिर कब पाकिस्तान से बदला लिया जाएगा, आखिर कब जो हमारे जवान शहीद हुए हैं, कब उनकी जो शहादत है उसका बदला लिया जाएगा। आज सदन में सर्वदलीय बैठक हुई, उसी के पुलवामा के लिए जो वहाँ बातचीत हुई, उसी के साथ आज वहाँ क्या बातचीत हुई, हमारे साथ अभी टीडीपी के नेता राम मोहन नायडू जी हमारे साथ मौजूद हैं। हम उनसे जानेंगे कि सर्वदलीय बैठक में क्या कुछ बातचीत हुई, क्या कुछ मुद्दे अहम रहे। नमस्कार सर।
नमस्कार नमस्कार।
सर, आज सर्वदलीय बैठक हुई तो क्या कुछ मुद्दे वहाँ अहम रहे आज?
एक मुद्दा तो यही था कि एक साथ खड़े होने की जो बात थी उसको दोहराया गया है। सारे पार्टी, सारे दलों के नेता जो भी आए हैं, सब अपनी बातें जो टेबल पर रखें। तो एक बात ज़रूर महसूस होता है कि इस इस टाइम में राजनीतिक बातें नहीं होनी चाहिए। आपस में जो भी विभेद हैं, आपस में जो भी डिफरेंसेस हैं, उन सबको अलग रखकर उसके ऊपर उठकर हमारे देश की जो एक भावना है उसके साथ हमें जाना चाहिए और इसको स्ट्रांगली एक जवाब देना चाहिए। जो भी ये इस इस आतंकवाद के जो कारण है उन सबको एक समाधान तो ज़रूर देना चाहिए। ये बात ज़रूर सबने बोली है।
सर, इस बैठक में क्या कुछ समाधान निकला आज?
इसी बात का एक रेजोल्यूशन भी हमने निकाला है कि अगर केंद्र सरकार इस इस आतंकवाद को मिटाने के लिए कोई भी अगर कदम उठाते हैं तो ज़रूर हम सब उनका साथ देंगे। और उसके बावजूद भी और हमने ये भी रिक्वेस्ट किया कि आगे भी एक और मीटिंग होना चाहिए और जिसमें प्रधानमंत्री भी मौजूद हो, क्योंकि वो निर्णय लेने वाले तो सबसे पहले वो हैं, तो वो बैठने चाहिए। और वो राय लेने के लिए भी हमारे नेता जो हैं सारे दलों के, हम तो फ्लोर लीडर्स हैं आज जो मौजूद थे, तो नेताओं को भी बुलाकर उनके भी राय लेकर एक सख्त निर्णय लेने की ज़रूरत है। तो वो राय भी हमने गृह मंत्री जी को बताया, उन्होंने बोला इसके ऊपर सोचेंगे और ज़रूर एक और मीटिंग भी रखेंगे इसके ऊपर।
सर, अभी सभी देशवासी जो है भड़के हुए हैं, सभी के दिल में बदले की आग है। तो जैसे कि आपने बताया प्रधानमंत्री जी मौजूद नहीं थे, तो क्या उनकी गैर मौजूदगी का कोई फर्क पड़ा बैठक में? क्या अगर वो मौजूद होते तो कुछ एक बड़ा निष्कर्ष निकल के आता?
ज़रूर कमी तो महसूस होती है प्रधानमंत्री जी ना होने के कारण, पर देखिए हम ये टिप्पणी नहीं करना चाहते कि क्या ये इस तरह के राजनीतिक बातें इस समय में करना उचित नहीं है। फिर भी इसलिए एक सुझाव की तरह हमने बोला है कि उनको एक बैठक ज़रूर बुलाने चाहिए जिसमें प्रधानमंत्री जी भी हो। अगर वो रहते तो माहौल की जो सीरियसनेस है वो भी बढ़ता है, और जो अगर हम राय बोल, जो भी हम सुझाव देते हैं अपने पार्टी की तरफ से, अपने नेताओं की तरफ से जो बातें हम लेके आते हैं, तो उनके ऊपर एक सीरियसनेस आता है कि आगे के कोर्स ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए। कि जैसे कि देखिए आज के मीटिंग में फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए, आगे हम हम क्या किस तरह से कदम लेना चाहिए, उसके ऊपर कुछ चर्चा ही नहीं हुई आज।
सर, नवजोत सिंह सिद्धू का हाल ही में एक बयान आया है जिसमें वो कहते हैं कि एक आदमी की वजह से हम सभी को जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते। और कहीं ना कहीं जब वो पाकिस्तान गए थे, सब उन पर मतलब एक निशाना साध रहे हैं, उस पर आपका क्या कहना है?
नहीं, वो उसके इंडिविजुअल कमेंट्स हो सकते हैं, उसके ऊपर हमें कमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। इस टाइम पे तो अगर इस तरह का डिविएट करने की कुछ बात आती है तो उससे दूर ही रहना चाहिए। हम सबको एक साथ मिलकर अपने देश के राय पर हमें चलना चाहिए। आपने जिस तरह से बोला, आज जनता चाहती है, आज जनता आक्रोश में है, जनता एक समाधान चाहती है, जनता एक बदला चाहती है, तो ज़रूर उसके ऊपर हमें सोचना चाहिए कि किस तरह से हमारे ये जो वीर जवान ने जिन्होंने त्याग दिया है अपने प्राण को, उसको न्याय कैसे मिले और इस तरह के हादसे आगे भी ना हो, उससे उसके लिए क्या-क्या कदम उठाने चाहिए, इसके ऊपर हमारी सोच होनी चाहिए। और जो भी इस तरह के बातें करते हैं, हमें तो उनसे विनती करते हैं कि इस तरह की बातें ना करें, थोड़ा सा ख्याल रखें अपने देश का, अपने देश के जो भावनाएं हैं उसका ख्याल रखें, अगर बोले तो और भी अच्छा रहता।
सर, एक सवाल आता है कि जब खिलाड़ी जीत कर आते हैं तो लाखों करोड़ों उनको इनाम दिया जाता है, लेकिन जब एक देश की सेवा करने वाला जवान शहीद हो जाता है तो उसको कुछ अमाउंट देकर मतलब कुछ दिन उन्हें याद कर कर भूल भुलाया जाता है।
ये ये
क्या कुछ होना चाहिए उन जवानों के लिए जो देश के लिए शहीद हो जाते हैं?
ये बहुत ही अच्छी बात आपने उठाई। एक तो सबसे पहले उनके लिए सम्मान और गौरव के साथ उनकी जो अंत्यक्रिया है वो करनी चाहिए। और अ, कल भी आपने देखा कि होम मंत्री जी खुद अ, उठाकर वो जो शहीद हुए उन सबको लेके जा रहे थे और प्रधानमंत्री जी भी जाके उन्होंने भी श्रद्धांजलि घटित की। और ऊपर से जो आर्थिक व्यवस्था उनको होनी चाहिए, उनके जो परिवार है और या फिर जो आगे के उनकी देखभाल के लिए या फिर रोज़गार की या बात होती है, इसके ऊपर तो ज़रूर केंद्र सरकार को तुरंत करना चाहिए। कभी-कभी ऐसा होता है कि फाइलें पड़ जाती है, ऑफिस में, दफ्तर में घूमते रहते हैं, तो ये तुरंत एक ऐसा निधि एक फंड को वो प्रस्तुत करें या फिर जो एम्प्लॉयमेंट की बात आती है तो ये सब ज़रूर आज देखिए जिस तरह से राज्य सरकारें कुछ अलग-अलग से, जैसे तमिलनाडु है 20 लाख दे रहे हैं, उत्तर प्रदेश है, पंजाब हो तो 12-13 लाख दे रहे हैं, तो इसमें भी बहुत कमियां महसूस होती हैं कि अलग-अलग तरीके से हमारे नौजवानों, हमारे जो जवान हैं उनको ट्रीट किया जा रहा है। तो ज़रूर इसका जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये केंद्र सरकार को लेना पड़ेगा और ज़रूर इनको भी बहुत ही मान्यता गौरव के साथ इनके परिवारों को भी देखना पड़ेगा और तुरंत जो भी सहायता उनको दे तुरंत देना की ज़रूरत है। उसके ऊपर भी हमने मीटिंग में चर्चा की, हमने बोला आप जो भी करना चाहते हो तुरंत कीजिए और इस तरह से समानता लेके आइए, चाहे वो पंजाब से हो, तमिलनाडु से हो, नागालैंड से हो, है तो हमारे जवान ही, तो सबकी देखभाल करना एक केंद्र सरकार की जिम्मेदारी है, तो वो उठाने की हमने वो बात भी बोलने की कोशिश करी।
धन्यवाद।
Thank you.
Pulwama में हुए हमले के बाद, जवानों की शहादत के बाद सभी देशवासियों के मन में कहीं ना कहीं बदले की आंख है, सभी की आंखें नम हैं। सर्वदलीय बैठक हुई और जैसा कि अभी हमें राम मोहन नायडू जी ने बताया कि आगे भी बैठक होनी होगी, क्योंकि अभी जो बैठक में बातचीत हुई है, जो नेता वहां मौजूद थे उनका कहना है कि आगे भी मीटिंग बैठाई जाएगी जिसमें और बातें की जाएगी और निष्कर्ष निकाले जाएंगे, लेकिन बातों से अभी काम नहीं चलेगा। हिंदुस्तान की जनता बदला चाहती है, कुछ एक कड़ी कार्रवाई चाहती। मैं दीपा राणा, कैमरामैन गौरव के साथ, दिल्ली संसद भवन।
आप देख रहे हैं Satya Khabar, सत्य, सटीक, बेबाक।